Hello and welcome everyone स्वागत है आप सभी का फिर से एक और नए वीडियो में दोस्तों हर बार की तरह फिर से मैं एक और वाच के साथ आप लोग के सामने आया हूँ एक budget friendly वाच जिसको आज मैं यहाँ पे अन्बॉक्स करके आपको in detail सारा बताने वाला हूँ हाली में मैं कुछ वीडियो अभी डाल नहीं पा रहा था just because मैं कुछ परसनल काम में busy था तो अभी से फिर से रेगुलर वीडियो आने लगेंगे so stay tuned and watch this video till the end thank you दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बस यह बता दिना जाता हूँ कि मैं इस तरह वीडियो लाता रहता हूँ मेरे इस चैनल पर जिस पर डिफरेंट डिफरेंट वाचेस के उपर बाते होती है और डीटेल्स में मैं समझाता हूँ वाचेस के फीचर्स क्या रहते हैं प्राइस कैसे रहता है तो मुझे motivate करने के लिए एसी तरह वीडियो को लाइक किया कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ये वीडियो और इस चैनल का रीच थोड़ा बढ़ सके तो ज्यादा दिनी ना करते हुए वाच को अन्बॉक्स करते हैं और चलिए देखते हैं कैसा है वाच और डीटेल में जानते हैं इसको तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहा है वाच आता है सिल्वी ब्रैंड की तरफ से जिसको मैंने हाली में ही पर्चेस किया है तो अभी इसको हम लोग अन्बॉक्स करके देख लेते हैं तो वाच का नेम है प्रोटोटाइप प्रोफेशनल एज जो कि इनका प्रोटोटाइप सीरीज में से एक और निया इंट्रोडेक्शन है काफी बढ़िया वाच है और आपको सबसे पहले बॉक्स ओपन करने के बाद मिलता है सिल्वी सैंटा सेल काई ग्रीटिंग काड और उसके साथ एक और काड मिलता है जिस पे सिल्वी के इस वाच के उपर जो वारेंट इंफोमेशन एंड इसके सिल्वी के सोसिल मेडिया हैंडल्स के उपर डीटल्स मेंशन किया हुआ है तो बॉक्स पकेजिंग आप देख पा रहा है विंटर थीम या फिर क्रिस्मस थीम के उपर पकेजिंग बनाए हुआ है काफी फ्रेश पकेजिंग है जैसा मेरा लास्ट वीडियो में था इंपेरियल ब्लू के उपर सिमिलर काइंड ऑफ टैकेजिंग है और वच भी अच्छी तरीके से पैक्ट है तो इसको अभी हम लोग बाहर निकालके देख लेते हैं तो गाइस अफ्टर अन्बॉक्सिंग लेट्स टेक ए कंपलीट ओवर्वीव अफ दिस वाच तो फस्ट फॉल इसके डिजाइन को देखने से एट रिमाइंड्स में अफ दे मॉस्ट फीमस और इकोनिक वाट्स अवाल टाइम याट इस टीसो पीर एक्स पावमेटिक अडि इसका डिजाइन लेंग्वेज कंपलीटली उसी से इंस्पायड है इंटीग्रेटर ब्रेसले डिजाइन और इसका जो बटरफ्लाइ क्लास्प इसी में भी उसी तरह कहीं बटरफ्लाइक लास्प दिया गया है यहां पे टैग लगा हुआ है सिल्वी का सिर्यल नंबर एंड मॉडल नंबर मेंचन किया हुआ है डायल डिजाइन इसका देख सकते हैं आप कंपलीटली वाइफल डिजाइन के साथ संबस्ट इफेक्ट के साथ है और देखने से अल्मोस्ट इडेंटिकल टूदा इसो पीरेक्स ही लग रहा है और इसका जो केस माटीरियल यूज हुआ ह है दाइस कंपलीटली स्टेनले स्टेनले स्टेल बिल्ट इसका केस इसका स्ट्राप जो की ब्रेसलेट है डाट इस कंपलीटली स्टेनले स्टेनले स्टेल इसके बाद एक और फीचर है इसमें देखिये इसमें जो क्लास्प है जैसे कि टीसो पीरेक्स में भी है सिमिलर काइ कोई शुनी है और इसका जो case back है that is also stainless steel ठीक है इसका जो crown है that is unsigned crown और इसका जो case back है उसके उपर भी brush finish के साथ दिया गया है कुछ key information के साथ है camera में I guess आपको ठीक से दिखने ही रहा होगा मैं mention कर देता हूँ इसके उपर silvy का branding दिया हुआ है 30 meter water resistance के साथ लिखा हुआ है Japanese movement यूज हुआ है और इसका जो model number है वो इसके mentioned किया हुआ है तो यह सब key information इसके case back पर दिया हुआ है तो watch का design language काफी premium है काफी unique लग रहा है तो अभी हम लोग इसके technical specs के बारे में बात कर लेते हैं और क्या-क्या इस watch में features available है वो भी हम लोग बात कर लेते हैं तो सबसे पहले इसका जो bracelet है that looks really nice बट इसमें एक catch है यह solid metal link bracelets नहीं है यह folded link bracelet है तो इसमें वैसा आपको weight या वजन ऐसा feel नहीं होगा थोड़ा सा rattling sound आपको इसमें मिलेगा और इसका जो dial है that is I must say काफी beautiful dial है पूरा original जो tso prx का design language है डायल का उससी को match करने का कोशिश किया गया है waffle design के साथ blue sunburst effect इसमें आ रहा है silvy का branding दिख रहा है और इसमें एक date window भी दिया हुआ तो इसमें date complication के साथ ही है ठीक है और यह जो watch है आप इसको easily kind of dress watch करके बहन सकते हैं इसके जो our hands है उस पे आपका lume दिया हुआ है lume test अभी हम लोग करके देख लोते हैं तो दोस्तों lume test करने के लिए इसके जो our hand and minute hand पे जो lume दिया हुआ है उसको test करने के लिए मैं अभी क्या करने वाला हूँ मैं इसके उपर अभी UV light project करके इसको देखने वाला हूँ कि कितना इस पे lume का intensity है तो यह रहा मेरा UV light और इसके उपर अभी मैं थोड़ा सा इसके उपर expose करूँगा ताकि इस पे थोड़ा सा वो absorb कर ले light और तुरंत ही उसका lume का intensity visible हो जाए तो जैसा कि देख पा रहे हैं आप hardly in seconds it is getting brightened up फिर से दिखा देता हूँ मैं देखी तो decent quality का है तुरंत ही absorb कर रहा है और आप physically देख पा रहे हैं कि यह तुरंत ही absorb करके it is getting brightened up illuminated तो decent quality का आपको lume में लेगा मैं से कोई extraordinary kind of आप expect नहीं कर सकते वाज की जो physical dimensions है और जो key information and specifications के details है मैंने यहाँ पे in detail में mention कर दिया है apart from जो मैंने explain किया है वीडियो में यहाँ पे मैंने individually mention कर दिया है आप आराम से इसको pause करके check कर सकते हैं दोस्तों अभी watch के price के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं this watch is priced at 1249 on sylvis website इसको मैंने discount पे कुछ UPI के discount थे जिस पे apply करके मैंने approximately 1000 some amount मतलब less than 1100 मेंने पी किया which is okay for the price okay for the quality I have paid क्योंकि 1000 रुपे में आप क्या ही expect कर सकते हैं and sylvis has done a great job on this काफी satisfactory build quality मेलेगा आपको looking into the price तो आप sylvis के website पे जाके इसको book कर सकते हैं इससे prototype series वो लोग एक नया series पे चालो कि हैं कुछ नय watches भी वो लोग launch कर रहे है तो one by one तो I felt this watch is worth for money तो मैंने इसी लिए इसको purchase किया था इस प्राइस पे तो दोस्तों अभी मैंने इस watch के bracelet के कुछ links को निकाल दिये हैं और मेरे fit के इसाप से मैंने अभी इसको पहन के आपको दिखा रहा हूं मेरा जो six and half inches वाल अरिस्ट है इस पे इसका fit काफी इसको पहनना है इसका look निखर गया है तो यही था इस watch के उपर complete overview इसके final impressions and verdict में मैं यही बोलने वाला हूं watch काफी value for money वाले features के साथ आता है आप इसको easily जा सकते खरिदने के लिए आप disappointed नहीं होंगे तो और इसी तरह मुझे motivate करने के लिए videos को like कीजिए share कीजिए अपने दोस्तों के साथ चैनल को subscribe कीजिए ताकि reach और भी आगे बढ़े आपने दोस्तों का अपना community और भी आगे बढ़े तो बिलते हैं किसी और अगले वीडियो में till then take care bye bye अपना ख्याल रखिए जैहिंत